नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं solve tax problem. दोस्तों, आप सबको पता है GSTR 3B का ड्यू डेट इधर से उधर हो चुका है। काफी सारा कंफ्यूजन है, कब तक फाइल करने से लेट फी नहीं लगेगा, कब तक फाइल करने से रिड्यूस लेट फी लगेगा, लेट फी कैलकुलेशन होगा तो कब से होगा, और अभी तक जिन अभी तक जिन्होंने भी फुल लेट फी दे चुके हैं क्या उनको रिफंड मिलेगा। ये काफी सारा कंफ्यूजन है। तो मैं कोशिश करूंगा इसी एक वीडियो से आपका सारा कंफ्यूजन दूर कर पाऊं। तो प्लीज इस वीडियो को आखिर तक देखिए, कोई भी पोर्शन स्किप मत कीजिए दोस्तों। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, यह है आपका जीएसटी पोर्टल। यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है, relief in late fee to tax payers filing from GSTR 3B। दोस्तों सबसे पहले बता दूं, हम लोगों को सबसे पहले पता करना पड़ेगा जीएसटी डिपार्टमेंट क्या बोलना चाह रहे, क्या इंफॉर्मेशन देना चाह रहे हम लोगों को। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे और देखते हैं वो लोग कहाँ पे सब कहाँ पे फोकस कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे दो नोटिफिकेशन को यहाँ पे हाईलाइट कर दिया गया है, 52 और 57, और इन दोनों नोटिफिकेशन में ही सारा चीज क्लियर हो जाएगा। मैं यहाँ पे दोस्तों बता दूं, नोटिफिकेशन नंबर 52 में बोला गया था, कंडीशनल ड्यू डेट दिया गया था, उसके अंदर फाइल करने से आपका लेट फी नहीं लगेगा। पर सवाल आता है, अगर वो ड्यू डेट क्रॉस हो जाता है तो फिर लेट फी कितना लगेगा। उसका क्लैरिटी कर दिया गया नोटिफिकेशन नंबर 57 पे। बोला गया अगर वो ड्यू डेट क्रॉस हो जाता है तो फिर ठीक है, लेट फी तो देना पड़ेगा, पर अगर आप 30 सितंबर तक 30 सितंबर तक फाइल कर लेते हैं तो फिर रिड्यूस्ड लेट फी होगा। अगर आपका टैक्स पेबल है तो फिर मैक्सिमम 500 रुपीज आपका लेट फी होगा, और अगर टैक्स पेबल नहीं है तो फिर नील लेट फी होगा। इस बात को लेके मैं एक चार्ट ऑलरेडी क्रिएट कर चुका हूं दोस्तों। देखिए यहाँ पे स्टेट को स्मॉल टैक्स पेयर्स के लिए स्टेट को दो पार्ट में बांटा जाता है। कैटेगरी ए स्टेट में आता है दोस्तों, वही छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, फिर कर्नाटका एटसेट्रा एटसेट्रा। और कैटेगरी बी स्टेट में आते हैं आपका राजस्थान, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, हरियाणा, झारखंड। ठीक है, दोनों का डेट थोड़ा सा अलग अलग होता है, मैं यहाँ पे आपको समझा रहा हूँ। देखिए फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त का बात यहाँ पे मैं नहीं करूंगा क्योंकि अगस्त अगस्त के लिए एप्लीकेबल है नहीं। ओरिजिनल ड्यू डेट आप सबको पता है 22 मार्च, 22 अप्रैल, 22 मई, फिर 12 जुलाई जो कि एक्सटेंड कर दिया गया था, फिर 22 जुलाई, फिर 22 अगस्त। और यहाँ पे आता है दोस्तों नोटिफिकेशन नंबर 52 के तहत जो ड्यू डेट है 30 जून, 3 जुलाई, 6 जुलाई, 12 सितंबर, 23 सितंबर, 27 सितंबर। अब दोस्तों बोला गया कि अगर ये जो ड्यू ये जो डेट है No late fee file within, इसके अंदर, इस डेट के अंदर अगर आप लोग फाइल करते हैं तो एक भी लेट फी नहीं लगेगा। बहुत बढ़िया। पर ये डेट क्रॉस हो गया तो फिर क्या होगा, लेट फी देना पड़ेगा, पर कितना देना पड़ेगा? यहीं पे बोला गया नोटिफिकेशन नंबर 57, जहां पे बोला गया कि अगर 30 सितंबर तक आप लोग फाइल करते हैं तो फिर रिड्यूस लेट फी होगा। वो क्या होगा, अगर आपका, फिर से बोल रहा हूं, अगर टैक्स पेबल नहीं है तो फिर नील होगा, और अगर टैक्स पेबल है तो फिर फाइव हंड्रेड रुपीज मैक्सिमम। उससे ज्यादा अगर कुछ है वो हो गया कंप्लीट वेव। अब यहाँ पे सवाल आता है, अगर कोई फर्स्ट अक्टूबर के जाके फाइल करते हैं तो फिर लेट फी कब से कैलकुलेट होगा? दोस्तों इसके लिए थोड़ा सा यहाँ पे जाएंगे, ये सर्कुलर नंबर 141, ठीक है, और इसमें इंटरेस्ट और लेट फी को लेके पूरे साफ साफ बोल दिया गया था। इस वीडियो में सिर्फ लेट फी का बात करूंगा, इंटरेस्ट का बात अगले वीडियो में करूंगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे देखिए क्या बोला गया था, In case of return in form GSTR 3B for the said months are not furnished on or before the date specified in the said notification, then late fee shall be payable from the due date of return. From the due date of return, इसका मतलब original due date of return till the date on which the return is filed. अगर, सॉरी, अगर कोई 30 सितंबर तक फाइल कर देता है तो ठीक है, रिड्यूस लेट फी लगेगा, पर कोई अगर फर्स्ट अक्टूबर में जाके फाइल करता है, 30 सितंबर तक फाइल नहीं करता है, तो फिर जो लेट फी काउंट होगा वो स्टार्ट होगा ओरिजिनल ड्यू डेट से, ना कि एक्सटेंडेड ड्यू डेट से। इस बात का ध्यान आप लोगों को रखना है दोस्तों, ठीक है। इसी तरह के आप थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना है, जिनका पार्ट बी का स्टेट है उनका जो ओरिजिनल ड्यू डेट है वो है twenty fourth March, twenty four April, twenty fourth May, fourteen July, twenty four July, twenty four August. और जो एक्सटेंडेड ड्यू डेट था वो है fifth July, thirteen June, fifth July, nine July, fifteen September, twenty fifth September, twenty nine September. यहाँ तक फाइल करने से ये जो no late fee file होती है, यहाँ तक फाइल करने से कोई भी लेट फी नहीं लगेगा। 30 सितंबर तक फाइल करने से दोस्तों रिड्यूस लेट फी लगेगा। अगर उसके बाद फाइल करते हैं तो फिर फुल लेट फी लगेगा और लेट फी काउंट होगा आपका ओरिजिनल ड्यू डेट से। इस बात का ध्यान आपको रखना है। अब दोस्तों यहाँ पे लार्ज टैक्स पेयर्स का बात करते हैं। उनका जो ड्यू डेट था twenty, twenty March, twenty April, twenty May, twenty seven June, twenty July, twenty August, twenty September, ये था original due date. Late fee जो एक्सटेंड जो कंडीशनल ड्यू डेट था वो था twenty fourth June, twenty four June, twenty four June, twenty seven June, twenty July, इसमें कोई एक्सटेंशन नहीं किया गया था, ट्वेंटी अगस्त। फिर यहाँ पे बोला गया है अगर 30 सितंबर तक फाइल करते हैं तो रिड्यूस लेट फी, अगर 30 सितंबर के बाद फाइल करते हैं तो फिर फुल लेट फी लगेगा और काउंट होगा ओरिजिनल ड्यू डेट से।
ये है सबसे बड़ा बात। आशा करता हूं कोई यहाँ पे कंफ्यूजन और नहीं है। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्या लेट फी रिफंड होगा कोई अगर excess late fee already paid कर चुका है? जैसे कि दोस्तों देखिए 24 जून को था फरवरी का ड्यू डेट, अगर कोई 26 या 27 को फाइल कर चुका है और काफी सारा लेट फी पेड कर चुका है, पर अभी नोटिफिकेशन आ चुका है कि 30 सितंबर तक फाइल करना है, तो फिर क्या होगा, क्या उनको रिफंड मिलेगा? देखते हैं दोस्तों पोर्टल यहाँ पे क्या बोल रहा है। देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या बोल रहा है, the change in late fee amount made by notification number 57 2020 dated 30/6/2020 has been incorporated on the portal. Late fee paid in excess than prescribed in the notification shall be recredited in due course. Late fee paid जो एज पर नोटिफिकेशन नंबर 57 है, फरवरी से लेकर जुलाई तक, फरवरी से लेकर जुलाई तक जो लेट फी अगर आप एक्सेस पेड कर चुके हैं तो फिर वो आपको रिक्रेडिट कर दिया जाएगा। पर यह कैसे होगा इसके बारे में दोस्तों अभी तक कुछ पता नहीं है। उसके बारे में जरूर कोई नोटिफिकेशन आएगा, कोई इंस्ट्रक्शन आएगा, उसके लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह का वीडियो आपके लिए और भी लाता रहूंगा। आज के लिए इतना ही। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।